तो दोस्तों welcome है आप लोग का अगेन ऑफ द गॉड की बिल्कुल एक और न्यू वीडियो में। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने पिछली वीडियो में देख लिया था, जो युनची होता है वो ना कंपटीशन जीत जाता है, मगर सारे लोग ना कमीनापन करने लग जाते हैं। मगर जो एंड में जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो ना युनची को ना कंपटीशन का विनर कह देती है। जो गार्डियन फैमिली ना यून फैमिली के खिलाफ थे ना, वो लोग हार अभी भी नहीं मानते और वो युनची के फादर को कहते हैं कहते हैं तुम लोगों ने एक बहुत ही ज़्यादा बड़ी गलती की है और तुम लोगों ने डीमन इंपीरियल फील को गुम कर दिया है। ये सुन के जो युनची होता है वो ना उसे अपना अपने पास में ना डीमन इंपीरियल फील को बाहर निकाल लेता है। ये देख के जो ड्यू खाई होता है वो कहता है कहता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, ये जो बच्चा ये हम सबको ना बेवकूफ़ बना रहा है। उसी अपना जो युनची होता है वो ना अपने पास में ना एक कॉफिन भी बाहर निकाल लेता है और यहीं से हमारे पार्ट की शुरुआत होती है। जैसे ही हमारे पार्ट की शुरुआत होती है और हम लोग ना युनची के फादर को देखते हैं जो ना उस कॉफिन को खोल देता है और खोल के बहुत ही ज़्यादा शौक हो जाता है और कहता है कि ये क्या, ये तो फादर है। और उसी अपना युनची का जो फादर होता है वो ना उस कॉफिन के पास बैठ जाता है और अपने फादर के ना जो कॉफिन होता है उसको ना गले लगा लेता है। ये देख के जो फितना टाइप लोग होते हैं वो कहते हैं कहते हैं कि ये क्या, ये तो हमारे पिछले डीमन किंग है, यानी इनका जो टाइटल है ना वो ना डीमन किंग का है। युनची का जो फादर होता है वो अपने फादर को कहता है कहता है कि फादर मुझे बहुत ही ज़्यादा लंबा अरसा हो गया आपको देखे हुए, कहता है कि लेकिन अभी की सिचुएशन के हिसाब से मैं आपको सही से रिस्पेक्ट भी नहीं दे पाया। और उसी अपना जो युनची का फादर होता है वो ना अपने घुटनों के ऊपर आ जाता है और अपने फादर को ना रिस्पेक्ट देने लग जाता है। उसी वक्त ना वहाँ पर जितने भी यून फैमिली के लोग होते हैं वो भी अपने घुटनों पर आ जाते हैं और वो भी जो अपना जो पिछला जो लीडर होता है ना उसको रिस्पेक्ट देने लग जाते हैं। ये देख के जो युनची होता है वो बहुत ही ज़्यादा खुश होते हुए कहता है कहता है कि ग्रैंड फादर मैंने आपसे जो वादा किया था मैंने उसको पूरा कर ही दिया है। कहता मगर अब भी मेरा जो वादा है वो पूरे तरीके से पूरा नहीं हुआ। फिर उसी वक्त ना एक गार्डन फैमिली का जो बुड्ढा होता है वो खड़ा हो जाता है और ये जो बुड्ढा होता है ये भी ड्यूक हाई की फैमिली की तरफ ही होता है, यानी ड्यूक हाई की तरफ होता है। और फिर वो बुड्ढा कहता है कहता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, जो यून के अंगाई है वो ना कई सालों से ना तियानवान कॉन्टिनेंट के अंदर कैद था। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया, तियानवान कॉन्टिनेंट का दूसरा नाम ना स्काई प्रोफाउंड कॉन्टिनेंट भी है, लेकिन आज से ना हम लोग ना इसको तियानवान कॉन्टिनेंट बुलाएंगे। और फिर वो जो गार्डन फैमिली का जो बुड्ढा होता है वो दोबारा से कहता है कहता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, तियानवान कॉन्टिनेंट ने ना यून के अंगाई से जो डीमन एम्परर फील उसको कैसे नहीं खींचा। ये सुन के जो युनची होता है वो बहुत ही ज़्यादा गुस्से में कहता है कहता है कि लगता है कि तू सच्चाई जानना चाहता है। और फिर उसी वक्त युनची कहता है कहता है कि मेरे जो ग्रैंड फादर थे वो जैसे तियानवान कॉन्टिनेंट के अंदर गए तो वहाँ पे सब लोगों ने मिलकर ना उन पर अटैक कर दिया। कहते जिस वजह से हमारे क्लैन के जितने भी जो एल्डर्स थे वो सब वहीं पे ही मारे गए। कहते हैं मगर जो मेरे ग्रैंड फादर थे ना उन लोगों ने पकड़ के उनको कैद कर दिया। कहता है और मेरे जो ग्रैंड फादर थे उन्होंने ना डीमन एम्परर फील को ना अपने दिल के अंदर छुपा दिया। कहते हैं कि मेरे ग्रैंड फादर ने ना अपने दिल के अंदर ना एक छोटा सा स्पेस क्रिएट किया और उसके अंदर डीमन एम्परर फील को डाल दिया। और फिर युनची कहता है कहता है कि तुम्हें पता है कि उनके ऊपर से क्या गुजरी है, वो कितना ज़्यादा दर्द में रहते थे। कहता है कि उनका हर एक दिन मौत से भी ज़्यादा बदतर था। ये उनके जो डीमन एम्परर होती है वो बहुत ही ज़्यादा शौक हो जाती है। और इस टाइम ना जो युनची होता है गुस्से में ना बहुत ही ज़्यादा आया हुआ होता है और उसके मुंह से खून भी निकल रहा होता है, क्योंकि इस टाइम ना जो युनची होता है अपने होठों पे बहुत ही ज़्यादा जोर से बाइट कर रहा होता है। ये सब कुछ सुनने के बाद ना जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो भी बहुत ही ज़्यादा शौक हो जाती है। और फिर जो युनची होता है वो कहता है कहता है कि लेकिन तुम सब कमीनों को ज़रा भी शर्म नहीं है और तुम उन्हीं की फैमिली को पूरे तरीके से डिस्ट्रॉय करना चाहते हो। कहते हैं यहाँ तक कि तुम ना उसको गार्डन फैमिली की पोजीशन से भी हटाना चाहते हो। ये उनकी जो ड्यूक आई और उसकी तरफ जो भी फैमिली वाले होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा शौक हो जाते हैं, क्योंकि उन लोगों को शर्म तो ज़रा आती नहीं है, बस वो लोग युनची को ही गालियाँ दे रहे होते हैं अपने दिल में। फिर हम लोगों ने लिटिल डीमन एम्प्रेस को दिखाया जाता है जो कहते हैं कहते हैं जो डीमन किंग है उन्होंने बहुत कुछ बर्दाश्त किया और उनके ऊपर बहुत ही ज़्यादा टॉर्चर हुआ है। और फिर उसे अपना जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो ना उसे अपना जो युनची का ग्रैंड फादर होता है उसको झुक के रिस्पेक्ट देने लग जाती है।
और कहती है कहते हैं कि आप मेरी रिस्पेक्ट एक्सेप्ट करें। ये देख के जो बाकी गार्डियन फैमिली होती है, जो यून फैमिली की तरफ होती है, वो सब भी युनची के ग्रैंड फादर को रिस्पेक्ट देने लग जाती है। फिर हम लोगों ने लिटिल डीमन एम्प्रेस को दिखाया जाता है जो अपने दिल में कहती है कहते हैं कि लगता है कि जो ड्यूक हाई कमीना ये ना मेरे साथ गेम खेलना चाहता है। कहते हैं अब मैं इसको बताती हूँ। और उसे अपना जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है अपने पास से एक स्क्रॉल और एक बुश बाहर निकाल लेती है और उसके ऊपर ना कुछ लिखने की कोशिश करने लग जाती है। ये देख के जो ड्यूक हाई होता है वो कहता है कहता है कि अब ये करने क्या जा रही है, ये जो स्क्रॉल है इसके ऊपर तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट डिसीजन लिखे जाते हैं। फिर जो फिर लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो ना स्क्रॉल को खोल लेती है और उसके ऊपर ना बहुत कुछ लिखने लग जाती है। और थोड़ी देर बाद जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो ना उसके ऊपर लिख लेती है। और फिर लिटिल डीमन एम्प्रेस कहती है कहती है कि आज से ना मैं ना यून फैमिली को ना मेन गार्डियन फैमिली बना रही हूँ, यानी सारी गार्डियन फैमिली की लीडर बना रही हूँ। और फिर लिटिल डीमन एम्प्रेस कहती है कहते हैं इसके अलावा ना मैं ना यून फैमिली का जो लीडर है ना यून क्यून होंग, उसको भी आज से एक ड्यूक बना रही हूँ, यानी अब इसका जो रुतबा है वो बहुत ही ज्यादा बढ़ गया है। यहाँ तक कि जो ड्यूक हाई है उससे भी ज्यादा इसका रुतबा बढ़ गया है। असल में जो ड्यूक हाई है वो ना एक ड्यूक है और ड्यूक का बहुत ही ज्यादा रिस्पेक्ट होती है, ड्यूक की सबसे ज्यादा रिस्पेक्ट होती है, उसके बाद बाकी गार्डियन फैमिली की रिस्पेक्ट होती है। और फिर जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो कहते हैं कहते हैं इसके अलावा ना मैं ना यून क्यून होंग का जो बेटा है उसको भी ड्यूक बना रही हूँ आज से। दोस्तों अगर आप लोग को सही से याद हो ना, जो वायुन है वो ना यून फैमिली के अंदर ना फर्स्ट यंग मास्टर है, इस वजह से जो लिटिल डीमन एम्प्रेस है वायुन को भी ड्यूक बना रही है। वैसे तो युनची भी बन सकता है, मगर जो वायुन है उसको भी ये लोग ना अपने बेटे की तरह ट्रीट करते हैं, इस वजह से वायुन को ही ड्यूक बनाया जा रहा है क्योंकि वही पहला यंग मास्टर है। और फिर उससे अपना जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो कहती है कहती है आज से जो वायुन है उसको भी बहुत ज्यादा रिसोर्सेज मिलेंगे और जो यून फैमिली उसको भी बहुत ही ज्यादा रिसोर्सेज दिए जाएंगे। और फिर उससे अपना जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो ना वायुन को आगे बुलाती है, अगर जो वायुन होता है वो ना डर के मारे ना पीछे होने लग जाता है। फिर अपना वहाँ पे ना युनची का जो ग्रैंड पा होता है वो आ जाता है, वो कहता है कि वायुन तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं है, चाहे जो मर्जी हो जाए तुम फिर भी मेरे पोते ही रहोगे और तुम यून फैमिली के बहुत ही ज्यादा मेन मेंबर ही रहोगे हमेशा हमेशा के लिए। कहता है क्योंकि तुम हमारे फैमिली मेंबर ही हो। फिर उससे अपना जो वायुन होता है ये सुन के जोश में आ जाता है और आगे चला जाता है उसको एक्सेप्ट करने के लिए। और फिर उससे अपना जो वायुन होता है वो ना लिटिल डीमन एम्प्रेस के आगे झुक जाता है और कहता है कि लिटिल डीमन एम्प्रेस का जो गिफ्ट है उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और फिर उससे अपना जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो ना उस स्क्रॉल को ना वायुन को दे देती है और जो वायुन होता है वो ना उसे अपना स्क्रॉल को ले भी लेता है। फिर उसे अपना जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो कहती है कहती है कि मुझे उम्मीद है कि आगे तुम बहुत ही ज्यादा अच्छे से काम करोगे। ये सुन के जो वायुन होता है वो कहता है कहता है कि आप फिक्र ही ना करें। फिर उसे अपना जो ड्यूक हाई होता है वो अपने दिल में सोचते हुए कहता है कहता है कि यून फैमिली तुम्हें क्या लगता है इसके बाद से तुम्हारी पावर और भी ज्यादा बढ़ जाएगी। फिर उसे अपना जो ड्यूक हाई होता है वो अपने चमचे इलियान फैमिली के लीडर को कहता है कहता है कि अब तू कब जाके अपना नेक्स्ट मूव इस्तेमाल करेगा। उसे अपना जो इलियान फैमिली का जो लीडर होता है वो आगे आ जाता है और फिर वो लिटिल डीमन एम्प्रेस को कहता है कहता है कि आप ऐसा नहीं कर सकते, ये फैसला बहुत ही ज्यादा जल्दबाजी में हो रहा है। फिर उसे अपना जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो कहती है कहती है क्या हुआ तुम्हें कोई मसला है। ये सुन के जो इलियान फैमिली का जो लीडर होता है वो कहता है कहता है कि मुझे आप एक्सप्लेन करने का मौका दें। फिर जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो कहती है कहती है इसकी कोई भी जरूरत नहीं है। और फिर लिटिल डीमन एम्प्रेस कहते हैं कहते हैं कि अगर तुम भी मेरे फादर को बचाने के लिए तियानफान कॉन्टिनेंट के अंदर जाते ना तो इस टाइम ना मैं ये जो ड्यूक की पोजीशन है ये ना तुम्हारे बेटे को दे रही होती, इसको नहीं। कहती है कि मगर तुम्हारी फैमिली इस काबिल ही नहीं निकली। और फिर उसे अपना जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो ना बहुत ही ज्यादा गुस्सा करते हुए कहते हैं कहते हैं कि अब बकवास बंद, अब मैं इस बारे में और कुछ भी नहीं सुनना चाहती। और फिर उससे अपना जो युनची होता है वो अपने दिल में सोचता है और फिर युनची कहता है कहता है कि वाकई मेरी इस लड़की ने तो मेरा दिल कब से जीत लिया, कहते हैं जब से पहली बार देखा तब से ही। और फिर उसे अपना हम लोगों को ना युनची को दिखाया जाता है जो लिटिल डीमन एम्प्रेस को कहता है और फिर युनची कहता है कहता है कि लिटिल डीमन एम्प्रेस जो ओवरलोड पिल है वो भी आप मेरे भाई वाओयुन को दे दे। ये सुन के जो वाओयुन होता है वो ना युनची को मना करने लग जाता है। और फिर जो युनची होता है वो वाओयुन की तरफ देख के कहता है कहता है कि तुम मेरे भाई हो और तुम्हें हमेशा मेरे साथ ही रहना है। और फिर युनची कहता है कहता है कि मैं चाहता हूँ तुम भी हमेशा मेरे साथ कंधे से कंधा मिला के चलो। और फिर उसे अपना जो ओवरलोड पिल होती है वो ना वाओयुन को दे दी जाती है। ये देखकर जो वाओयुन होता है वो ना लिटिल डीमन एम्प्रेस को शुक्रिया अदा करता है। फिर जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो कहती है कहती है कि इसकी कोई भी बात नहीं है। और फिर जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो ना युनची को कहती है कहती है कि आप मुझे डीमन एम्प्रेस फील मिल सकती है। ये सुन के जो युनची होता है वो ना उस वक्त जो डीमन एम्प्रेस फील होती है उसको अपने पास बुलवा लेता है। और फिर युनची कहता है कहता है कि नहीं अभी तो नहीं। ये सुन के जो बाकी के जो लोग होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा शौक हो जाते हैं, कहते हैं कि ये जो युनची वाहिद बंदा है जो लिटिल डीमन एम्प्रेस को मना कर पा रहा है, कहते वरना यहाँ पे किसी के पास भी इतनी ताकत नहीं है, ना ही किसी के अंदर इतनी हिम्मत है। ये सुन के जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो कहते हैं कहते हैं क्या मैं पूछ सकती हूँ कि तुम मना क्यों कर रहे हो। फिर जो युनची होता है वो कहता है कहता है कि इसका ये मतलब नहीं है कि मैं आपको ये देना नहीं चाहता, कहता है कि मगर फिर भी अब भी मेरी एक कंडीशन और है। ये सुन के जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो कहती है कहती है फिर जल्दी करो और अपनी कंडीशन बताओ मुझे। फिर जो युनची होता है वो ना उससे अपना ड्यूक हाई की तरफ उंगली करके कहता है कहता है कि मैं चाहता हूँ ड्यूक हाई और उसकी तरफ जितनी भी जो सेवन फैमिली है वो ना सब मेरे ग्रैंड फादर को रिस्पेक्ट दे अभी अभी झुक के। ये सुन के जो ड्यूक हाई और उसकी तरफ जो ही फैमिली होती है उनका मुंह लटक जाता है उसी वक्त। फिर उसे अपना जो दो कमीने होते हैं वो बीच में बोलते हैं, कहते हैं कि बच्चे अपनी औकात से आगे ना बढ़, यहाँ तक कि अगर तेरा ग्रैंड फादर भी हमारे सामने होता ना वो भी हमें ये अल्फाज ना कहता। ये सुन के जो युनची होता है वो कहता कहता कि लगता है कि तुम बहरे हो गए हो, यहाँ पे इस टाइम मेरा ग्रैंड फादर नहीं मैं खड़ा हूँ, तो मैं तो ये अल्फाज बोल के दिखाऊंगा तुम्हें। और कहता है कि आज तुम रिस्पेक्ट भी दोगे मेरे ग्रैंड फादर को यहाँ पे। फिर जो युनची होता है वो ना उन सब लोगों के सामने ऊंची आवाज से कहता है कहता है कि ये देखो ये जो कमीने लोग हैं ये ना आज से कई साल पहले ना डीमन एम्परर को ही बचाने के लिए नहीं गए थे। और कहता है कि आज ये ना डीमन एम्परर फील को लेने की खातिर एक छोटा सा काम भी नहीं कर पा रहे। कहता है कि ये देखो ये कैसी गार्डन फैमिली है। ये बात सुन के ड्यूक हाई की फैमिली की तरफ जो भी लोग होते हैं वो ना चुपचाप खड़े रहते हैं। फिर उसी अपने पीछे से एक आवाज आती है और वो आवाज कहते हैं कहते हैं इस बच्चे ने बिल्कुल ठीक कहा है। फिर उसे अपना वहां पे ना हम लोगों को ना एक बंदे को दिखाया जाता है और ये जो बंदा होता है ये ना स्काई डीमन रीजन का ना लॉर्ड होता है। और फिर वो जो बंदा होता है वो कहता है कहता है कि ये जो बच्चे इसने बिल्कुल सच बताया है। और फिर उसे अपना हम लोगों को ना जितने भी जो फितना टाइप लोग होते हैं वो दिखाए जाते हैं और वो फितना टाइप लोग कहते हैं कहते हैं कि ये जो बंदा है इसकी पोजीशन तो बहुत ही ज्यादा हाई है। और फिर वो जो बंदे होते हैं वो कहते हैं कहते हैं इसकी जो एज है वो ना फोर्टीन हंड्रेड ईयर से भी ज्यादा है। कहता है यहाँ तक कि जो हमारे डीमन एम्परर है उससे भी ज्यादा इसकी एज है। फिर वो जो बंदा होता है वो ना युनची के ग्रैंड फादर की कॉफिन की तरफ देख के कहता है कहता है कि युन के एंगाई आखिरकार तुम भी छोड़ के चले गए हो मुझे। फिर उसे एक ना वो जो बंदा होता है वो ना युनची ग्रैंड फादर के आगे झुक जाता है और उसको रिस्पेक्ट देने लग जाता है और कहता है कि मुझे माफ कर देना, मैं एंड टाइम पे तुम्हारा साथ नहीं दे पाया था। फिर उसे एक ना वो जो बंदा होता है वो खड़ा हो जाता है और वो युनची का शुक्रिया अदा करता है, कहता है कि तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया कि तुमने मेरे दोस्त से मुझे आखिरी वक्त में मिलवा दिया है। फिर उसे अपना वो जो रीजन लॉर्ड होता है वो ना सबको बहुत ही ज्यादा गुस्से से कहता है कहता है क्या तुम लोग के अंदर मेरे से भी ज्यादा घमंड है। और कहता है कि तुम लोग अपने आप को कौन सी तोप समझते हो, अभी तक अपने एंसेस्टर को झुक के रिस्पेक्ट नहीं दे रहे। और उसे अपना एक एक करके जितनी भी जो गार्डियन फैमिली होती है वो भी हल्का करके झुकने लग जाती है और जो डीमन किंग होता है उसको झुक के रिस्पेक्ट देने लग जाती है। फिर वहां पर ना और भी रीजन के लॉर्ड आ जाते हैं और वो भी युनची ग्रैंड फादर के आगे झुक के उसको रिस्पेक्ट देने लग जाते हैं। और ऐसे करते करते ना वहाँ पे जितने भी जो लोग होते हैं वो सब युनची ग्रैंड फादर के आगे झुक जाते हैं। फिर उसे अपना वो जो डीमन रीजन का लॉर्ड होता है वो कहता है कहता है कि तुम लोग अभी तक झुक के रिस्पेक्ट क्यों नहीं दे रहे हो। और फिर वो फोर से चिल्लाए कहता है कहता है कि अगर तुम लोग ना झुके ना तो आज फिर तुम्हारी मेरे साथ दुश्मनी हो जाएगी।
और उसे अपना एक और रीजन लॉर्ड भी बोल पड़ता है, कहता है कि तुम्हारी मेरे साथ भी दुश्मनी हो जाएगी। और ऐसे करते करते जितने भी जो रीजन लॉर्ड होते हैं वो सब उनके खिलाफ हो जाते हैं। फिर उसे अपना वो जो सात गार्डियन फैमिली होती है वो ना आपस में प्लान बनाने लग जाती है और वो कहते हैं कि अब हम क्या करें। और फिर वो कहते कहते जो ड्यूक हाई कहेगा हम वही करेंगे। फिर जो ड्यूक हाई होता है वो कहता है कहता है कि इन लोगों ने हम लोगों को बहुत ही बुरे तरीके से फंसा दिया है। फिर वो जो ड्यूक हाई होता है वो कहता है कहता है ये जो कमीना युंची लड़का है इसको जल्द से जल्द मारना होगा, वरना आगे जाके ये हमारे लिए और भी ज़्यादा मुश्किलें पैदा करेगा। कहता है ये बंदा बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। फिर वो जो हिलियान फैमिली का जो लीडर होता है वो कहता है कहता है इसका मतलब है हमें झुक के आज रिस्पेक्ट देनी होगी हर सूरत में। और उससे अपना हल्का करके जितनी भी जो गार्डियन फैमिली होती है वो ना झुक के रिस्पेक्ट देने लग जाती है। और लेकिन जो हिलियान फैमिली का जो लीडर होता है उसका जो एटीट्यूड होता है वो बहुत ही ज़्यादा खराब होता है। ये देख के जो युंची होता है वो कहता है कहता है बुढ़े से तमीज से वरना हड्डी टूट जाएगी। फिर वो जो हिलियान फैमिली का जो बुढ़ा होता है वो ना बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट से ना युंची का जो ग्रैंड फादर होता है ना उसको ना रिस्पेक्ट देने लग जाता है। और फिर उसे अपना जो युंची होता है वो अपने दिल में कहता है कहता है कि देखो ग्रैंड फादर मैंने अपना वादा आपसे पूरा कर लिया पूरे तरीके से। फिर उसे अपना हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है और हम लोग ना युंची और लिटिल डीमन एम्प्रेस को खड़े हुए देखते हैं। फिर जो युंची होता है वो ना लिटिल डीमन एम्प्रेस को कहता है कहता है कि मुझे मेरे पिछले वाले बिहेवियर के लिए माफ़ कर दो। कहता है कि अगर वो माफ़ी ना भी मांगते ना मुझे हर वक्त में आपको ये फील देनी थी। फिर जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो कहती है कहते हैं कि मैं एक दफ़ा फिर फिर अपने पूरे के पूरे डीमन क्लैन की तरफ से तुम्हें बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया अदा करती हूँ। जैसे युंची ना लिटिल डीमन एम्प्रेस को ना डीमन एम्प्रेस फील देने लगता है तो उन दोनों के हाथ ना आपस में टकरा जाते हैं और युंची ना वो सारे सीन याद करने लग जाता है जब ना डीमन एम्प्रेस नहा रही थी। ऐसा करते करते ना जो युंची होता है वो एक बार दोबारा फिर ना उस सबको ना रिकैप कर लेते हैं। ये देख के जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो युंची कहती है कहती है कि अगर तुमने दोबारा इस चीज़ के बारे में सोचा ना तब मैं तुम्हारी हड्डी तोड़ दूंगी पकड़ के। ये सुन के जो युंची होता है वो बहुत ही ज़्यादा डर जाता है और कहता है कहता है कि मुझे अभी इसके सामने नहीं सोचना चाहिए था। और फिर जो युंची होता है वो कहता है हंसते हुए, कहता है कि चलो मैंने अब आपको आपकी फील वापस कर दिया, मेरा काम तो हो गया है। फिर जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो ना वहाँ पे जाने लग जाती है और कहती है कहती है कमीना ठरकी कहीं का। लेकिन फिर अचानक फिर ना वो जो डीमन एम्प्रेस फील होती है उसके अंदर से बहुत ही ज़्यादा लाइट निकलने लग जाती है। ये देख के जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो कहती है कहती है कि लगता वक्त आ गया है। और फिर उसे अपना जो लिटिल डीमन एम्प्रेस होती है वो कहती है कहती है कि अब की ये जो सेरेमनी है वो ना यहीं पे खत्म हो रही है। कहती है मुझे एक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी काम है और मैं उसी काम के लिए जा रही हूँ। और फिर यहीं पे हमारा ये वाला पार्ट भी खत्म हो जाता है। अगर आप लोग इसका नेक्स्ट पार्ट जल्दी देखना चाहते हो फिर जल्दी फिर नीचे कमेंट करो। और हाँ दोस्तों, अगर आप लोग वर्ल्ड डिफाइंड डान गोड का पूरे के पूरे manga के एक्सप्लेनेशन सुनना चाहते हो तो उसकी पूरी की पूरी प्ले लिस्ट मेरे इसी चैनल पर ही है और उसका जो वीडियो का जो लिंक है ना वो मैं एंड स्क्रीन पे भी लगा दूंगा, यानी पूरी की पूरी जो प्ले लिस्ट का जो लिंक है ना वो मैं वीडियो के एंड स्क्रीन में लगा दूंगा। तो दोस्तों इस बात को अच्छे से याद रखना, पहले पांच चैप्टर ना मेरी ओल्ड वॉइस के अंदर है, मगर आगे जाके मेरी जो वॉइस है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी और बिल्कुल पहले की तरह हो जाएगी। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आप लोगों से बिल्कुल एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना अच्छे से ख्याल रखना।